विद्या मंदिर के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी पाठ्य पुस्तक के जो संयुक्त व्यंजनों के बारे में। अब तक आपने क्या पढ़ाई की? अब तक आपने स्वर और व्यंजनों के बारे में पढ़ाई की है, तो अभी हम पढ़ेंगे संयुक्त व्यंजन अथवा संयुक्ताक्षर के बारे में। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका page number 75, text book page number 75। यहाँ पे जो दो क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, ढ, ढ, ये जो दो व्यंजन दिए हैं, इसको आप टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना ज़रूरी है। तो बच्चों, अभी हम जानते हैं ये संयुक्त व्यंजन क्या होता है। ठीक है, दो व्यंजनों के मिलने से बनने वाले व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। मतलब व्यंजन कौन सा कौन सा है? क, ख, घ, घ, न, जो क वर्ण है, च वर्ण है, ट और थ, थ वर्ण है, वो सब व्यंजन है। अ, आ, इ, ई जो हम बोलते हैं वो सब क्या है? स्वर है। अ से लेके अम, अह तक सब कुछ स्वर है। क से ह तक सब व्यंजन होता है। तो संयुक्त व्यंजन कैसे बनता है? दो व्यंजन मिलने के बाद में वहां पर संयुक्त व्यंजन बनता है। मतलब दोनों में से एक व्यंजन आधा होता है। मतलब जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, हम पहले लिखे हैं क्ष। क्ष में क के नीचे हलंत लगा है, मतलब एक लाइन लगा हुआ है, है ना। तो उसे हम क्या बोलते हैं? हलंत बोलते हैं या हलत करके कहते हैं। हलत, क के नीचे हलत लगा हुआ है, इसका मतलब वो क आधा है। क क्या है? आधा है। जमा मतलब प्लस श, क और श के मिलने से हमको क्ष मिलता है। ठीक है, तो वो क्या बन गया? संयुक्त व्यंजन बन गया। संयुक्त व्यंजन, क्योंकि दो व्यंजन मिला हुए, क भी एक व्यंजन है और श भी एक व्यंजन है, वो दोनों मिलके क्या बन गया? क्ष बन गया। तो हमें एक क्ष व्यंजन मिला हुआ है, संयुक्त व्यंजन मिला हुआ है। ठीक है, उसी तरह त्र, देखिए तो हलंत प्लस र, त और र मिला है, आधा त और र, त के नीचे हलंत आया मतलब वो सिर्फ हाफ प्रोनाउंस लेना है करके, तो हाफ प्रोनाउंस के साथ में र, त के साथ में र मिल जाता है तो त्र बन जाता है। क्या बच्चों? त्र। मेरे साथ में बोलना है आपको त्र।
उसके बाद में ज्ञ, वो भी देखिए, ज और ञ मिलने से बनता है ज्ञ, ठीक है। बाद में श्र, ये श्र भी देखिए, श और र, श आधा है और र दोनों मिलके क्या बन गया? श्र। तो इनमें से हम एक एक शब्द भी बनाए। मोस्ट ऑफ द टाइम देखिए यहाँ पर आपको बहुत कम इस्तेमाल होता है बातों में या किसी इसमें बहुत कम इस्तेमाल होते हैं, तो उसी को हम अभी वीडियो के सहायता से भी हम देख लेते हैं, ठीक है। बोलो और सीखो। संयुक्ताक्षर दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं, जैसे कि क जमा श बराबर क्ष, त जमा र बराबर त्र, ज जमा ज्ञ बराबर ज्ञ, श जमा र बराबर श्र। तो आपको पता चल गया ना कैसे बन गया करके। इन संयुक्ताक्षर से बने शब्दों को ध्यान से सुनो और बोलने का अभ्यास करो। अभी हम क्ष से क्या करते हैं, क्ष से बने हुए शब्दों को बोलते हैं, वो है क्षत्रिय। त्र, त्र से त्रिशूल। ज्ञ, ज्ञ से ज्ञानी। श्र, श्र से श्रमिक, मतलब बहुत मेहनत जो करते हैं। बच्चों, ढ और ढ से कभी भी शब्द शुरू नहीं होते हैं, ये हमेशा शब्द के बीच में या अंत में ही आते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ढ, ढ से देखिए, जैसे कि हम बोलते हैं सड़क, देखिए ढ बीच में आया ना। लड़की, देखिए झड़, बोलते हैं ड के साथ थोड़ा ह का प्रोनाउंस साथ में आता है, ये ढ, जैसे कि फड़ना, छड़ना, बढ़ई, देखिए ढ बोलते वक्त वहाँ पे ह का थोड़ा बहुत प्रोनाउंस आता है ना, उसी को हम ढ और ढ कहते हैं, ठीक है। तो आगे हम चलते हैं बच्चों, आपके अभ्यास कार्य जो टेक्स्ट बुक में जो अभ्यास कार्य है उसकी तरफ चलते हैं, जो पेज नंबर 76 में है। ये अभ्यास कार्य मैंने नहीं किया है, उसका उत्तर मैंने नहीं किया है, ताकि क्योंकि आप खुद करना है, ठीक है। अब तक मैं करवाती आई हूँ, ये बहुत आसान है, आप खुद कर सकते हैं। जैसे कि मैं पढ़ के बताऊंगी। एक जैसे अक्षर पर गोला लगावो, मतलब एक ही जैसे अक्षर, यहाँ पे इन्होंने नीले रंग, नीला मीन्स ब्लू कलर के अंदर जो कुछ लेटर्स दिए हैं, तो ब्लू या आप लाइटिश ग्रीन भी बोल सकते हो, ये ग्रीन कलर का है। सो उसके अंदर उन्होंने क्या कुछ लेटर्स दिए हैं, व्यंजन दिए हैं। वो कौन सा व्यंजन है? संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजनों को दिए हैं। उस संयुक्त व्यंजनों को आपको सामने की तरफ ढूंढना है और उसको क्या करना है, गोला, गोला मीन्स सर्कल करनी है। इसके क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, जो दिए है क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, तो उसको आप सामने की तरफ कहाँ है करके ढूंढना है और उस पर सर्कल लगानी है। तो नेक्स्ट अभ्यास है अक्षर पहचानो और सही चित्रों से मिलाओ। तो आपको यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा सही सही अक्षर के लिए सही चित्र कौन सा है करके। जैसे है क्षत्रिय है, त्रिशूल है, ज्ञानी है, श्रमिक है, ये आपको ढूंढना पड़ेगा, जो वीडियो में देखने से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट हम चलते हैं बच्चों, वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। ये क्यों मैंने लिया कि अब तक हमने क्या पढ़ाई किया, अभी हमने क्या पढ़ाई किया, अभी हमने संयुक्त व्यंजनों के बारे में पढ़े पढ़ाई किया है ना। तो इसके पहले हम क्या पढ़ रहे थे, इतने दिनों में हमने क्या पढ़ाई किया, हमने स्वर और व्यंजनों के बारे में जान लिया। तो वर्णमाला किसे कहते हैं, तो अभी हम उसी के पार्ट में चलते हैं, ठीक है। वर्णमाला किसे कहते हैं, वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं, मतलब लेटर्स, ठीक है। लेटर्स जैसे मतलब सब लेटर्स, जैसे कि स्वर हो सकते हैं, व्यंजन हो सकते हैं, संयुक्त व्यंजन हो सकते हैं, उन सबको ग्रुप में हम क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। क्या कहते हैं, वर्णमाला। वर्ण मीन्स लेटर, माला मीन्स जैसे कि गार्लैंड, जैसे कि आप फूल की एक माला देख सकते हो ना, हूविನ माले हम जैसे कहते हैं फूल की एक माला, उसमें आप देख सकते हैं बहुत सारे फूलों को मिलाकर क्या बनाते हैं, माला बनाते हैं, चैन बनाते हैं ना। वैसे ही बहुत सारे अक्षरों को मिलाकर क्या बनता है, वर्णमाला बनता है। तो बच्चों वर्णमाला किसे कहते हैं, वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत अच्छी तरीके से याद रखना चाहिए। वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं, मतलब जो लेटर्स है, लेटर्स में अ, आ, इ, ई, उ, उ, र, ए, आई, ओ, औ, अम, अ, वो भी हो सकता है, या व्यंजन जैसे कि क, ख, ग, ग, न, छ, छ, ज, ज, न जो है उन सबको मिला के वो भी हो सकता है, या संयुक्त व्यंजन अभी जो आपने पढ़ा कि क्ष, त्र, न, श्र, इन सब लेटर्स को मिलाकर क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। टुगेदर विद ऑल लेटर्स क्या कहते हैं हम, वर्णमाला कहते हैं, ठीक है। तो वर्णमाला, वर्णमाला में क्या क्या आते हैं, स्वर, व्यंजन सब वर्णमाला के अंदर आता है। तो अभी हम पहले पढ़ेंगे स्वर। आप ये पढ़ चुके हैं, फिर भी मैं एक बार बोल रही हूँ। स्वर कितना स्वर है, हम गिनती करते वक्त स्वर 11 बोलते हैं। सिर्फ अ से लेके औ तक का ही स्वरों में गिना जाता है, ठीक है। स्वर कितने हैं, स्वर 11 है। कौन सा कौन सा है, अ, आ, इ, ई, उ, उ, ऋ, ये, आई, ओ, औ, यहाँ तक सिर्फ स्वर है।
अम को अम को अनुस्वार कहते हैं और अह को विसर्ग कहते हैं। पर हमेशा हम लिखते वक्त स्वरों को कैसे लिखते हैं? अ से लेके अम अह तक लिखते हैं, पर बोलते वक्त स्वर ग्यारह है, ओनली इलेवन स्वर है, वो अ से लेके औ तक वो स्वर है। अम को अनुस्वार, अह को विसर्ग कहते हैं, ठीक है। ये जैसे कि बोल रही हूँ मैं, उतने को आप याद रख लीजिए, आपको वो ओरली आना चाहिए, ठीक है। जो लिखते वक्त, स्वर लिखते वक्त अ से लेके अम अह तक आपको लिखना है, पर बोलते वक्त, काउंटिंग बोलते वक्त आपको क्या बोलना है कि अ से औ तक ही बोलना है, वो स्वर है। कितना स्वर है? ग्यारह स्वर है करके आपको कहना है। जैसे कि व्यंजन, व्यंजन बोलते व्यंजन तैतीस व्यंजन, थर्टी थ्री व्यंजन होते हैं। देखिए ये सब व्यंजन हैं। क, ख, घ, घ, ञ, च, छ, झ, झ, ञ, ट, ठ, ढ, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, भ, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, ठीक है। ये सब क्या है? ये सब व्यंजन है। जो लास्ट चार लेटर आपको नजर आ रहा है वो संयुक्त व्यंजन है। तो इसमें भी आपको और डिवाइड मिलेगा तो उसके आगे और अगली कक्षा में हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट आप सेकेंड स्टैंडर्ड जाएंगे तब हम इसके अंदर का और बार, बार, बहुत सारे चीज़ें उसके बारे में आपको मैं पढ़ाऊंगी। पर अभी फ़िलहाल आपको याद रखना है वर्णमाला किसे कहते हैं, स्वरों की क्या कहते हैं, वर्णमाला किसे कहते हैं, स्वरों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। और स्वर, स्वर कितना है, ग्यारह स्वर है। बाद में स्वर जब लिखते वक्त अ से लेके अम अह तक आपको संपूर्ण तरीके से लिखना जरूरी है। उसके बाद में बाई चांस एग्जाम में कभी मैं पूछूंगी वर्णमाला लिखिए, तो आपको क्या लिखना है, वर्णमाला में आपको स्वर लिखना है, संपूर्ण स्वर लिखना है, जैसे कि अ से लेके अम अह तक पूरा लिखना है। उसके बाद में व्यंजन को भी लिखना है, क्योंकि वर्णमाला में क्या क्या आता है बच्चों, स्वर और व्यंजन दोनों मिला के हम वर्णमाला कहते हैं, है ना। तो व्यंजन के अंदर संयुक्त व्यंजन भी आता है, तो उसको भी मिलाकर आपको लिखना पड़ेगा। कभी मैं पूछूंगी सिर्फ व्यंजन लिखिए, तो क्या लिखना है, क से लेके ह तक आपको लिखना है, ठीक है। क से लेके ह तक आपको लिखना है, वो आपका व्यंजन हो गया। बाई चांस स्वर पूछूंगे तो अ से लेके अम ह तक आप लिखेंगे तो वो आपका स्वर हो गया। तो बच्चों आगे हम देखते हैं, देखिए जैसे कि मैंने कहा है व्यंजन में और हम थोड़ा बहुत डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे थोड़ा नंबर थोड़ा चेंज हुआ है। देखिए जैसे कि यहाँ पर आपको फर्स्ट लेटर जो नजर आ रहा है ना, वो जैसे कि ख, च, ट, त, प, ये इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं अल्प प्राण कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्प प्राण। मतलब जो बोलते वक्त हमारे जो प्राणवायु या जो उच्चारण करते वक्त हमारे मुंह से जो हवा जो आती है ना, वो बहुत कम आता है, कम उपयोग होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? अल्प प्राण कहते हैं। जैसे कि आप नेक्स्ट देख सकते हैं, जैसे कि ख, छ, ठ, थ, फ। जब वैसे बोलते वक्त क्या होता है, तो हमारा प्रोनाउंस जैसे उच्चारण हम जो बोलते हैं ना, मुंह से जो हवा निकलती है वो ज़्यादा निकलता है और ज़्यादा प्रेशर के साथ हम निकलते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? महाप्राण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? महाप्राण। अल्प प्राण, महाप्राण। हमेशा लेटर की फर्स्ट लाइन, थर्ड लाइन और फिफ्थ लाइन जो है अल्प प्राण है, और सेकेंड लाइन और थर्ड लाइन वो हमेशा महाप्राण के रूप में होता है। जैसे कि ग, फर्स्ट लाइन में आप देख लीजिए, क, च, ट, त, प, ये सब वर्ण है, ठीक है, वर्ग कहते हैं हम। सो क अल्प प्राण है तो ख महाप्राण है, ग अल्प प्राण है तो घ महाप्राण है। तो समझ में आया ना बच्चों? तो ये सिर्फ आपको याद रखने के लिए है, ठीक है, ये सिर्फ आपको याद रखने के लिए। अल्प प्राण मतलब कम प्राणवायु, प्राणवायु मतलब जो हम मुंह से बोलते वक्त जो हवा निकलती है ना, उसको हम कहते हैं प्राणवायु करके कहते हैं। जो कम प्रेशर के साथ में जब बोलते हैं उसको हम अल्प प्राण कहते हैं, और ज़्यादा प्रेशर के साथ में जब बोलते वक्त उसे हम कहते हैं महाप्राण कहते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप याद रख लीजिए, कभी हम लिखते वक्त हम बोलते हैं कि कमल लिखो, तो कमल मैडम कौन सा ख लिखनी है, तो मैं बोलूँगी अल्प प्राण वाला ख, मतलब आपको लिखना है फर्स्ट वाला ख करके। तो मैं बोलूँगी बच्चों लिखिए खरगोश, तो आपको क्या लिखना है बच्चों को मैं बोलूँगी बच्चों आपको लिखना है महाप्राण वाला ख, ख लिखना है करके बोलूँगी, तो आपको उसका डिफरेंसेस पता चलेगा, ठीक है। इसका आपको याद रखना चाहिए अल्प प्राण कौन सा है और महाप्राण कौन सा है करके। तो आगे हम चलते हैं बच्चों, आपकी टेक्स्ट बुक में से जो लास्ट में जो है उसको मैंने अभी इंक्लूड की हूँ, क्योंकि बीच में दो अक्षर, तीन अक्षर और चार अक्षर वाले जो शब्द है उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाने वाली हूँ। उसके इसके साथ में अभी जो संयुक्त व्यंजन और स्वर व्यंजनों के साथ में मैं आपको आज पढ़ाने वाली हूँ, हिंदी की गिनती पढ़ाने वाली हूँ। ये आपका page number 82, text book page number 82 में है। तो बच्चों आप सोच सकते हैं गिनती मतलब क्या है, जो हर चीज़ में, हर लैंग्वेजेस में किसी चीज़ों को हम काउंट करते हैं, ठीक है। तो हिंदी में भी हम काउंटिंग को करते हैं।
तो हिंदी का काउंटिंग या उसका उच्चारण या लिखने का जो तरीका है वो थोड़ा बहुत अलग होता है। जैसे कि इंग्लिश लेटर आपको पता है हर किसी को, इवन कन्नड़ा में भी गिनती है, उसी तरह हिंदी में भी गिनती है, काउंटिंग है। तो गिनती से क्या उपयोग होता है, किसी चीज़ कितना है, ज़्यादा है या कम है करके हमको जानकारी प्राप्त करने के लिए गिनती बहुत ज़रूरी है ना। अभी कुछ चीज़ दी है तो आपको काउंटिंग तो आना ज़रूरी है ना। तो इसीलिए हम अभी बेसिकली क्या करेंगे, एक से सिर्फ दस तक गिनतियों को पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अंग्रेज़ी में एक साइड, अंग्रेज़ी मीन्स इंग्लिश में एक साइड में गिनती दिए है और एक साइड पर और एक जगह पर क्या किया, हिंदी में गिनती दिए है। तो अभी हम दोनों को भी पढ़ेंगे। उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से चित्र की सहायता से आपको समझा रहे। एक, एक बोलते हैं कहाँ है, वन, वन के लिए वन एक ट्रम्पेट का चित्र दिए हैं। दो, दो मीन्स टू, टू कार दिए हैं। तो आपको काउंटिंग करने के लिए इजी होगा, तो आपको एक से दस तक की गिनती करने के लिए बहुत आसान होगा। तो बच्चों गिनती सीखना बहुत ज़रूरी है। आप अभी फर्स्ट स्टैंडर्ड में हो तो आपको क्या करनी है, अभी एक से दस तक सीखेंगे, अगली कक्षा में जाएंगे आपका गिनती और बढ़ता ही जाएगा, ठीक है। अभी एक से दस है, it may be second standard में आपके दस से बीस तक होगा, उसके बाद में बीस से तीस तक होगा, वैसे सौ तक की गिनती आता ही रहेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में जैसे जाओगे आपको गिनतियों में बढ़ती होता ही रहेगा। तो बच्चों इसी गिनती को एक बार हम वीडियो के सहायता से भी एक बार देख लेते हैं। हिंदी की गिनती, हिंदी काउंटिंग। पहले आप देख सकते हो, यहाँ पर देख लीजिए, जैसे कि मैं बोलूँगी मेरे साथ साथ में आप बोलते जाइए, ठीक है, एक दो तीन चार करके। तो पहले कॉलम है अंग्रेजी का कॉलम है, बाद में है हिंदी। तो बाद में चित्र देखिए, वन, वन मीन्स एक, टू दो, थ्री तीन, फोर चार, फाइव पाँच, सिक्स छह, सेवन सात, एट आठ, नाइन नौ, टेन दस। आपने देख लिए ना बच्चों कैसे कहते हैं करके, फिर से एक बार देख लेंगे हम इसी को। मेरे साथ साथ में आपको हिंदी की काउंट बोलनी है, ठीक है। अंग्रेजी का बोलेंगे या नहीं बोलेंगे फिर भी हिंदी का बोलना ज़रूरी है। अभी मैं सिर्फ चित्रों के सहायता से हिंदी की गिनती बोलने वाली हूँ, ठीक है। चित्र आप देखिए कितना पिक्चर आ रहा है करके। तो पहले एक ट्रम्पेट आया तो कितना, एक, दो, देखिए लिखने का तरीका भी अलग है, लेटर्स भी, नंबर्स भी देखिए। तीन, चार, पाँच, देखिए पांच टोपी है वहां पर। छः, देखिए छः आम है। सात, देखिए सात कुछ छोटा सा मुर्गी का बच्चा है, है ना। आठ, हाँ इसको टॉप कहते हैं आप। नौ, नौ फूल है। दस, दस आइसक्रीम है, है ना। हाँ, ये आपको हिंदी की गिनती आपको सीखनी बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों आपने अभी हिंदी की गिनती सीख ली है ना। तो ये एक एक्टिविटी आपकी टेक्स्ट बुक में है, है ना बच्चों। आपकी टेक्स्ट बुक में एक एक बहुत सुंदर सी एक एक्टिविटी है, एक टेडी बेयर बनाने हैं पेज नंबर सेवेंटी एट में। जैसे कि मैं हेडिंग पढ़ने वाली हूँ, नीचे दिए अक्षरों को क्रम से मिलाकर चित्र पूरा करो और रंग भरो। रंग भरो मीन्स कलर भी करना है। नीचे दिए अक्षरों को देखिए, अक्षर मीन्स लेटर्स दिए हैं। देखिए यहाँ पर क ख ग घ न बहुत सुंदर से व्यंजन वर्ण दिए हैं, क से लेके ह तक के व्यंजन वर्ण दिए हैं। उसको क्रम से मिलाकर, क्रम मतलब करेक्ट ऑर्डर, करेक्ट ऑर्डर से आपको क्या करना है, उसको मिलाते जाना है। मिलाने पर आपको एक बहुत सुंदर सा चित्र मिलेगा। उस चित्र पर आपको क्या करना है बच्चों, रंग लगानी है। उसको आपको क्या करना है, कलरिंग करना है। ये बहुत सुंदर सा एक अच्छा सा एक्टिविटी है। इस एक्टिविटी को आप अपने टेक्स्ट बुक में कंप्लीट कीजिए और मुझे इसका स्नैप्स भी आप अपने ग्रुप में भेजना है, ठीक है। हमेशा जब भी आप फोटो भेजोगे ग्रुप में अपना नाम ज़रूर लिखिए फोटो के नीचे, ठीक है। नहीं तो इसी टेक्स्ट बुक पेज के अंदर आप लिख सकते हो, अथवा आप जब फोटो खींच कर भेजोगे तब अपना नाम उस फोटो के साथ में लिख लीजिए, तो मुझे पता चलेगा किस बच्चे ने अच्छे से एक्टिविटी किया है करके। आपके मनपसंद रंग इसमें भर सकते हो। बहुत सुंदर से, चित्र से बाहर नहीं जाना चाहिए, बहुत सुंदर से रंग भर लीजिए। तो बच्चों अब तक हमने क्या पढ़ाई किया, अब तक हमने स्वर, व्यंजन और संयुक्त व्यंजन के भी पढ़ाई हम कंप्लीट कर चुके हैं। हर बच्चों को स्वर और व्यंजन बिना देखे लिखना आना ज़रूरी है। जब भी आप लिखोगे, जब भी आप अभ्यास करोगे, बोल बोल कर लिखना है, जोर जोर से बोल बोल कर आपको लिखना है। बाई चांस कुछ भी अक्षर लिखते वक्त गलतियां होती है तो आप वीडियो देख लीजिए। मैं हर वीडियो, हर अक्षर के लिए उसका संबंधित वीडियो डाल चुकी हूँ, अक्षरों को किस तरह से लिखते हैं करके। तो आप क्या करना है, आपको उस वीडियो को देखना है और अच्छी तरीके से लिखने का अभ्यास भी करनी है, ठीक है बच्चों। तो आशा करती हूँ बच्चों आज की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इसके संबंधित कक्षा कार्य भी मैं आपको भेजने वाली हूँ। धन्यवाद।